तो इस playlist में कुछ वीडियोस पहले हमने मैक्रोस्कोपिक लेवल पे Ohm's Law क्या होता है वो देखा था, ठीक है। हमने देखा था कि भाई मैक्रोस्कोपिक लेवल पे Ohm's Law बोलता है कि भाई पोटेंशियल और करंट के बीच में हर एक पॉइंट पे जो रिश्ता है, रिलेशनशिप है, वो लीनियर है, स्ट्रेट लाइन वाला रिश्ता है, सीधी लाइन का रिश्ता है। मतलब हर एक पॉइंट पे जो करंट है वो पोटेंशियल के proportional है। मतलब अगर आप पोटेंशियल को इंक्रीज करोगे, बढ़ाओगे, तो करंट भी इंक्रीज होगी, बढ़ेगी उसी प्रोपोर्शन से, उसी गुना फैक्टर से, ठीक है। और अगर आप पोटेंशियल को कम करोगे, घटाओगे, तो करंट भी उसी प्रोपोर्शन से कम होगी, घटेगी। और ये जो प्रोपोर्शनलिटी फैक्टर है, कितनी गुना से चेंज हो रही है, वो डिपेंड करता है मटेरियल पे, यानी कि उसकी रेजिस्टेंस पे, राइट। और अब देखो पोटेंशियल हो गया आपका, करंट हो गया, ये मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज हैं, आप उनको रोजमर्रा की ज़िंदगी में, डे टू डे लाइफ में मेजर कर सकते हो। आज हम मटेरियल के अंदर जाने की कोशिश करेंगे, देखेंगे कि भाई microscopic level पे Ohm's Law क्या बोलता है, इसका क्या मतलब है, ठीक है। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस playlist में दो वीडियोस किए थे हमने, उनको ज़रूर देखिए, क्योंकि जो हमने उन वीडियोज़ में डिस्कस किया था आज उनको यूज़ करने वाले हैं हम लोग, ठीक है। एक है ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होती है और दूसरा Current Density क्या होता है, ठीक है। तो अभी ड्रिफ्ट वेलोसिटी के वीडियो में हमने देखा था कि भाई जो इलेक्ट्रॉन की जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती है वो किसके बराबर होती है, small e capital E tau divided by m. Small e क्या है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज, कैपिटल ई क्या है, Electric Field, ताऊ क्या है, एवरेज कोलिजन टाइम, दो टकराव के बीच में, दो कोलिजन के बीच में एवरेज टाइम कितना है, और उसको डिवाइड करो मास से, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आएगा कि भाई ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या हो रही है, एक्सप्रेशन हमने कैसे निकाली है, तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी के वीडियो में हमने ड्रिफ्ट वेलोसिटी में डिटेल में बात किया और ये एक्सप्रेशन भी निकाली, तो आप इसको देखिए प्लीज, ठीक है। तो सिमिलरली हमने Current Density के वीडियो में ड्रिफ्ट वेलोसिटी और Current Density के बीच में रिलेशनशिप, रिश्ता देखा था। हमने देखा था कि भाई जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती है किसके बराबर होती है, current density divided by N E. Current density एक माइक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी है, आपको बताता है कि भाई किसी एक पॉइंट पे मटेरियल में कितनी करंट पास हो रही है। ये उसके शेप पे डिपेंड नहीं करता, साइज पे डिपेंड नहीं करता, डायमेंशन पे डिपेंड नहीं करता, क्योंकि ये माइक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी है। तो एक किसी एक पॉइंट में से कितनी करंट गुजर रही है वो आपको बताता है, ठीक है। एन है आपका conduction electrons per unit volume, एक यूनिट वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं जो फ्री हैं, जो मूव कर सकते हैं चार्ज के फ्लो के लिए, करंट के फ्लो के लिए, राइट। और ई क्या है, ई आपका है चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो अब अगर दोनों के दोनों एक्सप्रेशंस ड्रिफ्ट वेलोसिटी के हैं तो मैं दोनों को इक्वेट कर सकता हूँ, दोनों को बराबर मान सकता हूँ, ठीक है। और जब दोनों को मैं बराबर करूंगा, इसको यहाँ पे मूव करूंगा, तो आपके पास एक Current Density का एक्सप्रेशन आ जाएगा एक, जिसके बराबर होगा वो N E square tau by M into E, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखो एम इलेक्ट्रॉन का मास ये कांस्टेंट है, चार्ज ई इलेक्ट्रॉन का वो कांस्टेंट है, और किसी एक मटेरियल के लिए गिवन टेम्परेचर पे जो आपका N conduction electrons per unit volume वो भी कांस्टेंट रहेगा, और ताऊ जो आपका एवरेज कोल्यूशन टाइम है वो भी कांस्टेंट रहेगा। हमने देखा था ड्रिफ्ट वेलोसिटी की वीडियो में कि भाई जब Electric Field अप्लाई करते हो तो उसे ड्रिफ्ट वेलोसिटी मिलती है, लेकिन जो, जो उनकी जो वेलोसिटी है, अपनी वेलोसिटी है, और जो कोल्यूजन के बीच में जो टाइम लग रहा है उस पर इफेक्ट नहीं पड़ता Electric Field का, राइट। तो एक गिवन टेम्परेचर पे एक गिवन मटेरियल के लिए ताऊ भी कांस्टेंट रहेगा, राइट। तो ये पूरी की पूरी जो आपकी टर्म है ये एक गिवन मटेरियल के लिए किसी एक गिवन टेम्परेचर पे कांस्टेंट है, राइट। तो अब अगर ये पूरी की पूरी टर्म कांस्टेंट है तो इन सब की जगह मैं एक कांस्टेंट लगा सकता हूँ सिग्मा। इसको मैं एक और तरीके से लिख सकता हूँ, वो ये कि इस इक्वालिटी और इस कांस्टेंट को हटा के मैं लिख सकता हूँ कि भाई J is proportional to E, right. तो हमने जो नतीजा भी निकाला यहाँ पे, जो कंक्लूजन निकाला है कि Current Density होता है वो सिग्मा ई के बराबर होता है, या फिर Current Density proportional किसके होता है, Electric Field के। ये है आपका Ohm's law microscopic level पे, ठीक है। तो अभी ये इक्वेशन आपको क्या बता रही है, पहली बात ये बता रही है आपको कि भाई जब आप Electric Field अप्लाई करते हो किसी कंडक्टर में तो Electric Field क्या करती है, जो चार्ज कैरियर्स हैं अंदर उन पर फोर्स अप्लाई करती है। उसके फोर्स के कारण क्या होता है, वो मूव करना शुरू कर जाते हैं, और जब मूव करते हैं तो उसके कारण करंट पैदा होती है, ठीक है। दूसरी बात यह बता रही है कि भाई Current Density और Electric Field के बीच में जो रिश्ता है, रिलेशनशिप है, वो लीनियर है, स्ट्रेट लाइन वाला रिश्ता है। जैसे मैक्रोस्कोपिक लेवल में देखा था हमने कि भाई पोटेंशियल और करंट के बीच में जो रिश्ता था वो लीनियर है। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं हम लोग, Electric Field और Current Density के बीच में जो रिश्ता है वो लीनियर रिश्ता है। यानी अगर आप Electric Field को बढ़ाओगे तो आपकी जो Current Density है वो भी बढ़ेगी, और अगर आप Electric Field को घटाओगे तो जो Current Density है वो भी उसी प्रोपोर्शन में घटेगी, कम होगी, राइट। और तीसरी बात यह कि जो आपकी Conductivity है वो मटेरियल पे डिपेंड करती है, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी है। मतलब अगर आप सेम Electric Field दो मटेरियल में अप्लाई कर रहे हो तो किसमें ज़्यादा इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करेगी। जैसे हमने देखा जो proportionality फैक्टर था यहाँ पे वो किसके बराबर था, N E square tau by M. और अगर आप देखो ये जो ताऊ है एवरेज कोल्यूजन टाइम और जो एन है conduction electrons per unit volume, ये हर एक मटेरियल के लिए डिफरेंट होंगे, अलग अलग होंगे, और इसीलिए जो Conductivity है आपकी वो मटेरियल पे डिपेंड करेगी, राइट। और इस सिग्मा को, इसको हम क्या बोलते हैं, Conductivity बोलते हैं, ठीक है। तो अगर आपके पास Conductivity जिसको आप उल्टा लटका दो तो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा कि भाई कोई मटेरियल कितना रुकाव ऑफर कर रहा है करंट के फ्लो को, राइट, उसको हम Resistivity भी बोलते हैं। इसलिए जो वन बाई सिग्मा होता है उसको हम Resistivity बोलते हैं, रो, ठीक है। और ये बताता है कि भाई कोई मटेरियल कितना रुकाव ऑफर कर रहा है करंट के फ्लो को, ठीक है। तो अगर आप देखो जितने भी कंक्लूजन नतीजे आज हमने निकाले हैं यहाँ पे, उनमें से कोई भी आपको हैरान नहीं करना चाहिए, कोई भी परेशान नहीं करना चाहिए, क्योंकि सारे के सारे हमने देखे हैं मैक्रोस्कोपिक लेवल पे, राइट। लेकिन जो हैरानी वाली बात वो ये है कि भाई एक सिंपल सा मॉडल जो हमने बनाया हुआ है इलेक्ट्रॉन्स का, उसके बेस पे हम लोग मटेरियल के अंदर घुस सकते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर सकते हैं जो मैक्रोस्कोपिक लेवल पे हम देख रहे हैं, और ये हैरानी की बात होनी चाहिए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच, शुक्रिया।